जे माता दी राधे राधे आई ये सुनते हैं दुर्गा सब्तसती का नमायध्या निशुम्भबध राजा ने कहा हेरी सीरा आपने रक्तवीज के वद से संबंध रखने वाला वृतान मुझे सुनाया अब मैं रक्तवीज के मानने के पश्चा क्रोध में भरे हुए सुन्भव निशुम्भने जो कर्ण किया वह सुनना चाहता हूँ महसी मेधा ने कहा रक्तवीज के मारे जाने पर सुन्भव निशुम्भ को बड़ा क्रोध आया और अपनी बहुत बड़ी सेना का इस प्रकार शर्मनाश होते देखकर निशुम देवी पर आक्रमर करने के लिए दवड़ा इसके पश्चार बहुत से बड़े बड़े अशुर देवी को मारने के वास्ते दवड़े और महा पराक्रमी सुम्भ अपनी सेना से चलिका को मारने के लिए बढ़ा फिर सुम्भ और निशुम का देवी से घोर इधोने लगा और वह दोनों अशुर इस प्रकार देवी पर बार फेकने लगे जैसे मेखो से वर्सा हो रही हो उन दोनों के चलाई हुए बारों को देवी ने अपने बारों से काट डाला और अपने सस्त्रों की वर्सा से उन दोनों दैतियों को चोट पहुचाए निशुम ने तिछल तल्वार और चमकती हुए धाल लेकर देवी के सिंग पर आक्रमण किया अपने वाहन को चोट पहुची देखकर देवी ने अपने चुरप्र नामक भार से निशुम की तल्वार वर धाल दोनों को ही काट डाला तरवार और धाल कट जाने पर निशुम ने देवी पर सक्ती से प्रहार किया देवी ने अपने चक्र से उसके दो टुक्रे कर दिये फिर क्या था दैत्यमारी क्रोध के जल्भुन गया और उसने देवी को मारने के लिए उनकी ओर सूल फेका किन्तु देवी ने अपने मुक्के से उसको चूर चूर कर डाला फिर उसने देवी पर गदा से प्रहार किया देवी ने त्रिसूर से गदा को भस्म कर डाला इसके पश्चार वो फरसा हाथ में लेकर देवी की ओर लपका देवी ने अपने तीखी बारो से उसे धर्ती पर सुला दिया अपने पराक्रमी भाई निशुम के इस प्रकार मरने पर शुम क्रोध में भरकर देवी को माने के लिए दवरा वहरत में बैठा हुआ था कि उत्तमाईधों से सुसोभी अपने आठ बड़ी बड़ी भुजाओं से सारे आकास को धके हुए था शुम को आते देख कर देवी ने अपना संख बजाया और धन उसकी टंकार का भी अत्यंदुश्य शब्द किया साथ ही अपने घंटे की सब से जो की संपूर दैती सेना के तेज को नश्ट करने वाला था संपूर दिशाओं में व्याप्त कर दिया इसके पशा देवी के सिंग ने भी अपनी दहार से जिसे सुन बड़े बड़े बर्वानों मद चूर चूर हो जाता था आकाश, प्रिथवी और दसो दिशाओं को पूरीद कर दिया फिर आकाश में उचल कर काली ने अपनी दातों तथा हाथों को प्रिथवी पर पढ़का उसके ऐसा करने से ऐसा सब्द हुआ जिससे कि उससे पहले के सारे सब्द जान्त हो गए इसके पशार सिव दूती ने असरों के लिए भैयुत्पन करने वाला अठास किया जिसे सुनकर दैत्य थर राव थे और सुम को बड़ा क्रोध हुआ फिर अम्बिका ने उसे अरे दुष खड़ा रह खड़ा रह कहा तो आकास से सभी देवता जै हो जै हो बोल उठे सुम ने वहां आकर ज्वालाओं सी युक्त एक अतियंत भयंकर सक्ती छोड़ी जिसे आते देख कर देवी ने अपनी महोलफा नामक सक्ती से काट डाला हे राजन फिर सुम के सिंगनाद से तीनों लोग व्याप्त हो गए और उसकी प्रतिध्वनी से ऐसा घोर सब्द हुआ जिसने इससे पहले के सबसब्दों को जीत लिया सुम के छोड़ी बाड़ों को देवी ने और देवी के छोड़ी बाड़ों को सुम ने अपने बाड़ों से काट सैक्रों और हजारों टुक्रों में परिवन्तित कर दिया इसके पश्चाग जब चन्दिकाने क्रोध में भर शुम को त्रिशूर से मारा तो वह मुर्चित होकर प्रीथवी पर गिर पड़ा जब उसकी मुर्चा दूर हुई तो वह धनुस लेकर आया और अपने बाड़ों से उसने देवी काली तथा सिंग को खायर कर दिया फिर उस राचस ने दस ज़ार भुजाहें धारण करके चक्रादी आयुधों से देवी को आच्छा दित कर दिया तब भगवती दुर्गाने कुपीत होकर अपने बाड़ों से उन चक्रों तथा बाड़ों को काट दाला यह देखकर निशूम हाथ में गदा लेकर चन्डिका को मानने के लिए दवडा उसके आते ही देवी ने तिछ्रधार वाले खड़क से उसकी गदा को काट दाला उसने भी त्रिसूर हाथ में ले लिया देवताओं को दुखी करने वाले निशूम त्रिसूर हाथ में लिये हुए आता देखकर चन्डिका ने अपने सूर से उसकी छाती पर प्रहार किया और उसकी छाती को चीर डाला शूर बिदिड हो जाने पर उसकी छाती में से एक उस जैसा ही महा पराक्रमी दैत्य ठहरजा कहता हुआ निकला उसको देखकर देवी ने बड़े जोर से ठहा का लगाया अभी वह निकलने भी नव पाया था कि उसका सीर अपनी तलवार से काट डाला सीर के कटने के साथ ही वह प्रिथ भी पर गिर पड़ा तदंतर सिंगन दहार दहार कर असुरों का भच्छर करने लगा और काली शिदूती भी राच्छो का रक्त पीने लगी कौमारी की सक्ती से कितने ही महादैत्य नष्ट हो गए ब्रह्माजी के कमंडल के जल से कितने ही असुर शमाप्थ हो गए कैदैत्य माहेश्वरी के तिर्शूर से बिदिढ होका प्रिथ भी पर गिर पड़े और वहराही की प्रहारों से छिन भिन होकर धराश साई हो गए वैश्ट रवी ने भी अपने चक्र से बड़े-बड़े महापराक्रमियों का कचुमर निकाल कर उन्हें यमलोक भेज दिया और एंड्रे न से कितने ही महावली राचस टुक्रे-टुक्रे हो गए कई दैत्य मारे गए कई भाग गए कितने ही काली सिवदूती और शिंग ने भच्छड कर लिए महसी मीरा ने कहा ही राजन आपने प्यारे भाई को मरा हुआ तथा सेना को नश्ट हुई देखकर क्रोज में भरकर दैत्य राज सुम कहने लगा दुष्ट दुर्गे तु अहंकार से गरों मत कर क्योंकि तु दूसरों के बल पर लड़ रही है देवी ने कहा ही दुष्ट देख मैं तो अखेली ही हूँ इस संसार में मेरे सिवा दूसरा कौन है यह सब मेरी सक्निया है देख यह सब की सब मुझ में प्रविष्ट हो रही है इसके पश्चाद ब्रामणी आज सब देविया उस देवी के सरीर में लीन हो गए और देवी अकेली रह गए तब देवी ने कहा मैं अपनी ऐसोरे सक्ती से अनेक रूपों में यहां उपस्थित हुई थी उन सब रूपों को मैंने समेट लिया है अब अकेली ही यहां कहरों महर्सी मेधा ने कहा तब देवताओं तथा राजसों को देखते देखते देवी तथा सुंभ में भयंकर युद्ध होने लगा अमीका देवी ने सैक्रू अस्त्र शंत्र छोडे उधर दैत्य राज ने भी भयंकर अस्त्रों का प्रहार आरम कर दिया देवी केいつ चू उनने जो अस्त्र छोड़े उनको देवी ने अपनी भयनकर हुंकार के द्वारा ही काट डाला। तो देवी ने अपने तिछड़ बारों से उसकी चमकने वाली धाल को भी काट डाला। देवी ने जब देवी को मुक्का मारा तो देवी ने भी उसकी चाती में जोर से एक ठपड मारा। ठपड खाकर पहले तो देवी पर गिर पड़ा। किन्तु तुरंत ही वह उठखडा हुआ। वह देवी को पकड़कर आकास की ओर उचला और वहां जाकर दोनों में युद्ध होने लगा। वह युद्ध रिशियों और देवताओं को आशर्य में डालने वाला था। देवी आकास में देटे के साथ बहुत देर तक युद्ध करती रही। फिर देवी ने उसे आकास में गुमा कर प्रिथ्वी पर गिरा दिया। दुष्टात्मा देटे पुनहुटख देवी को मानने के लिए दोड़ा तब उसको अपनी ओराता हुआ देखकर देवी ने उसकी चाती विदेड करके उसको प्रिथ्वी पर पठक दिया। देवी के त्रिसूर से घायल होने पर उस दैते के प्राड़ पखेरू उड़ गये। और उसके मनने पर शमुंद्र, द्वीब, परवर और प्रिथ्वी सब का अपने लगे। तदंतर उस दुष्टात्मा के मनने से संपूर जगत प्रशन वश्वस्त हो गया। तथा आका प्रास निर्मल हो गया। पहले जो उत्पात सुचक मेख और उलकापात होते थे वह सब सांथ हो गये। उसके मारे जाने पर न दियां अपने ठीक मार्ग से बहने लगी। संपूर देवताओं का हुदे हर से भर गया। और गंधर मियां शुंदर गान गाने लगी। गंध गिसालाओं की बुझी हुई अगनी अपने आप प्रज्वली थो उठी तथा चारो दिशाओं में सांथी फैल गए।